let's solve this question, in this question we have to find the equivalent resistance across terminal A and B तो इस circuit में ये circuit को equivalent resistance find करने के लिए हम सबसे पहले तो एक बैटरी यहाँ पर connect कर ले सपोज इस side battery का positive terminal है मतलब plus 10 volt हम यहाँ पे ले लेंगे और इस side battery का negative terminal है तो 0 volt यहाँ पे ले लेते हैं ठीक है प्लस माइनस तो higher voltage से current निकलेगी अब इसमें symmetry इस violet line के across है मतलब उपर नीचे symmetry है इसमें इसको violet line से शोगिया गया है और इसमें आगे पीछे भी symmetry है इसको अमने blue line से शोगिया तो इसमें दो करेक्ट ही symmetry है तो उन दोनों symmetry से क्या होगा कि अगर ये current I1 है तो ये current भी I1 होगी ये उपर नीचे symmetry की वज़े से हो जाएगी और आगे पीछे symmetry की वज़े से क्या होगी ये current I1 हो जाएगी और ये current I1 हो जाएगी मतलब ये दोलो current इसके equal होगे ठीक है ये आगे पीछे symmetry से हो गया similarly अगर हम इसमें I2 ले लेते हैं तो उपर नीचे symmetry से ये current I2 हो जाएगी ठीक है ये भी current I2 हो जाएगी और आगे पीछे symmetry से ये current I2 और ये current I2 हो जाएगी ठीक है and last third wire ये बीच वाला जो wire है इसमें अगर हम I3 current लेते हैं तो इधर से current कितनी enter करेगी 2 I1 प्लस 2 I2 और I3 और यहाँ पे 2 I1, 2 I2 और इसमें I3 होनी चाहिए ठीक है तो खुल मिला के इस वाले wire की जरूरत नहीं है या potential से भी chapter लेते ये middle point पर रहा है तो यहाँ पे 5 volt हो हो क्योंकि जितना इधर से decrease करेगा उतना ही ते से increase करेगा symmetry से वैसे ही जितना इधर से decrease करेगा उतना इधर से increase करेगा तो यह 5 volt हो जाएगा 週 research ले ऐसे यह भी हो होगे जितना इधर से increase करेगा उतना ही हो जाएगा यह 5 volt तो उसके according क्या हो जाएगा, यह 5V तो यहाँ पर मिल गया, यहाँ पर, suppose करो इधर से x potential अगर increase करता है, ठीक है, तो इधर से x potential decrease करेगा, तो 10 minus x हो जाएगा, similarly, नीचे की तरब ऐसे ही होगा, नीचे की तरब दिमाग नहीं लगाना, जैसा उपर होगा ऐसे ही नीचे होगा, तो x इधर और यहाँ भी कितना आजाएगा, 10 minus x, so, let's write the formula for equivalent resistance, तो equivalent resistance, आर equivalent is equal to क्या होगा, 10 upon total current, और total current यहाँ पर, जो आने वाली current हो ले लेते हैं, आने वाली जाने वाली बराबर होती है, तो 2i1 plus 2i2 and this i3, so, the total current is 2i1 plus 2i2 plus i3, ठीक है, 2i1 plus 2i2 plus i3, now, इसमें हम क्या कर सकते हैं, now, फिर values पुट कर लेते हैं, the system, 2i1 की value को क्या लिखो गए, 2i1 है, 5 minus 0, और सबका resistance R है, तो 5 minus 0 by R, तो 2 into 5 minus 0 by R, यदि 5 by R, ठीक है, you can write 5 minus 0 divided by R, for understanding, ठीक है, 2i2 की value किसके बराबर हो जाएगी, i2 की value, i2 का है, i1 इदर आ गया, i2 की value कितनी हो जाएगी, x minus 0 upon R, x minus, तो ये 2 x minus 0 upon R आ जाएगा, यदि x by R आ जाएगा, plus i3 की value किसके बराबर हो जाएगी, वो भी 5 minus 0 by R के बराबर हो जाएगी, ठीक है, तो इसको 2 की जाएगे 3 कर देते हैं, तो जो final equation आ जाएगी, R equivalent की, R equivalent की final equation, let's make the space, so, R equivalent की हमारे पास equation हो गई है, this is 10 upon, यहाँ पो जाएगा 15 by R, 15 by R, plus 2x by R, 15 by R, plus 2x by R, ठीक है, अब हमें x की value निकालके यहाँ पे put कर दी हैं, तो x की value निकालके put कर लो, x की value निकालने के लिए क्या करोगे, obviously KCL यूज़ करना पड़ेगा तुमें, तो x की value निकालने के लिए हमको यह वाला point ले लेते हैं, ठीक है, इस वाले point पे हम sum of current 0 कर रहे हैं, sum of current 0 कर रहे हैं जो हमने violet point ले आ है, तो यहाँ से current कहां पा जाएगी, यहाँ से पहले तो इधर जाएगी, ठीक है, यह current जाएगी, यह current कितने होगी, x minus 10, sorry, x minus 10 minus x by R सारे R हैं, तो पहली current होगी, पहली जो इधर current जाएगी है, उसको हम लिख सकते है, x minus 10 minus x by R, तो उसको लिख सकते है, 2x minus 10 by R, यह पहली current होगी, प्लस दूसरी current इस वाले wire में जाएगी, ठीक है, इधर से यह wire है, एक इधर current जाएगी है, एक फिर इधर current जाएगी है, वो current कितनी होगी, x minus 5 by R, x minus 5 divided by R, ठीक है, फिर एक और current जाएगी, यह वाले current जाएगी, that will be x minus 0 by R, प्लस x by R, ठीक है, x by R, इस इकोल टी क्या हो जाएगा, 0, बस यहाँ से x की value निकालके, इस equation में put कर दिया, तो वो हम कर सकते हैं, finally, let's check the calculation, तो यहाँ पे, जो हमने 2x minus 10 by R, x minus 5 by R, x by R, R तो सब खतम कर दिया, 2x minus 10 plus x minus 5 plus x, तो 2x plus x, और यह 4x आगया, तो 4x is equal to 15 आगया, x की value 15 by R, फिर यहाँ पे put कर दि, 10 15 by R, तो R उपर चला गया, 10 by 15 plus 2x की value 15 by R, फिर LC हम ले लिया, 4 उपर भेज दिया, फिर यहाँ पे 60 plus 30, यही 4 R by 9 will be the answer, तो यह calculation इसकी होगी,